दोस्तों अगर हम अपने प्रधान मंद्री नरेंद्र मोधि को एक रसायान विज्ञानिक के रूप में देखें, जिन्होंने पिछले एक साल में पड़ोसी मुलकों पर विदेश नीती के तरह तरह के प्रयोक किये, तो हम पाते हैं कि भूटान बेसिक यानि दोस्ताना मिजा वाला रहा, वहीं श्री लंका और नेपाल बीच के न्यूटरल निकले और मालदीव कुछ वक्त तक हमारे खिलाफ एसिड से भरा हुआ खटा रहा, जबकि सब जानते हैं कि पाकिस्तान हाईड्रोक्लोरिक एसिड की तरह हमेशा से खतरनाक रहा है, वहीं चीन एक विरोधी बदलकर सबसे ऐसे टिक या कहें खटा हो गया है, जिससे पियम मोदी की बांगलादेश प्रधान मंतरी शेख हसीना को पटा कर दोस्ती करने की तमाम कोशिशें भी बरबाद हो गई हैं, ये कोशिशों का सिलसिला एक अरसे पहले तब शुरू हुआ था जब वो खास हसीना की तलाश कर रहे थे, 2014 की सेयुक्त राष्ट्र महासभा में पहली बार मिलने के लिए और तबी से दोनों की जन्म जन्मांतर की दोस्ती शुरू हुई, ये भी सबको पता है कि कई साल पहले 1971 में भारत नहीं बांगलादेश को पाकिस्तान के जाल से निकाला था और उनकी आ लेकिन हसीना खास थी क्योंकि उन्होंने अपने देश में चिपे भारत के पुर्वोत्तर के विद्रूईयों को मिल रही मदद को जड़ से काट डाला और साबित किया कि वो भारत की सुरक्षा का ध्यान रखती हैं और तो और वे बांगलादेश में बसे अल्पसंख्यक हि समुदायों की रक्षा करते हुए उन्हें कटर इसलामी ताकतों के अत्याचार से भी बचाती हैं जो कि खालिदा जिया की बांगलादेश नैशनलिस्ट पार्टी बी एंपी 2006-2009 के पिछले कटर पंति शासन के बिलकुल उलट था इसलिए मोधी ने भी बांगलादेश को और उर्चा सुरक्षा में मदद करके हसीना सरकार को मस्बूत किया बांगलादेश के सबसे बड़े रेडिमेट कपडों के उध्योगों को भी बढ़ावा दिया 2023 में अपनी जर्वतों से ज्यादा भारत में इंपोर्ट करके और 2021 में भारत बांगलादेश के बीच दो और ट्रेने चला कर आम इंसान के सफर को आसान बनाया कोलकाता से खुलना तक बंधन एक्सप्रेस और न्यू जलपाई गुडी से ढाका के लिए मिताली एक्सप्रेस लेकिन हमारे मोधी खामोश रहे जब हसीना लोग तंत्र को दबा रही थी मुख्य विपक्षी नेता बिमार खालिदा जिया को घर में नजर बंद करके उन पर और उनकी पार्टी के नेताओं पर कई मामले धर्च करके और स्वतंत्र पत्रकारों और नागरिक समाज के एक्टिविस्टों को परिशान करके और यहां पर गौर करने वाली बात ये है कि चुनाओ प्रथा में धांदली क करके लगातार वे तीन बार चुनाओ जीती उनकी काम्याबी पर अंधा विश्वास करते हुए मोदी ने सारे विश्वास के अंडे हसीना की टोकरे में डाल दिये इतनी दोस्ती की मोदी 2023 में उनसे 10 बार मिले पर उन्हें क्या पता था कि ये सारी मदद भारत को वापस ने के लिए आएगी जब भगोडी हसीना भागते हुए मोदी के पास छिपने चली गई और पिछले कुछ महिनों से एक अग्यात सुरक्षित घर में खुद को बंद कर लिया और कथे तोर पर हाल ही में वे लुटियंस दिली के एक बंगले में शिफ्ट करती गई और यहां यह बंगलादेश के संस्थापक पिता और 1971 के आजादी की लड़ाई के नायक शेक मुझिबुर रह्मान को हटा कर उनकी जगह लोगों के दिलों में महम्मद अली जिन्ना को घुसाने की कोशिश में लगा हुआ है यह पाकिस्तान अभिमानी बंगालियों पर उर्दू भी थोपते हुए वही बंगलादेश के नए मसीहा नोबेल शांती पुरुसकार वजेता महम्मद युनूस ने अपनी 16 सदस्यो वाली कैबिनेट में बंगलादेश नैशनलिस्ट पार्टी के समर्थकों और कुछ कट्टर पंथी जमाते इसलामी के तरफदारों को भी रखा है जो एक पाकिस्तान का चमचा कट्टर इसलामी गुठ है और पाकिस्तान की ISIS की खूब चाड़ता है जिनके प्रभाव में युनूस जनाब ने अलकायदा से जुड़े कातंगवादी संगठन के मुख्या को आजाद तक कर दिया तो ये तो साफ है कि बंगलादेश भारत की चत्रचाय से बाहर निकल गया है क्योंकि युनूस को खुच चुलमची है अपने नागरिकों को पाकिस्तान के साथ समझोता कराने में वो ही पाकिस्तान जिसकी सेना ने 1971 में हजारों बांगलादेशों की क्रूर तरीके से हत्या करी थी हमारे युनूस अंकल तो हसीना और यहां तक की खालिदा जिया के बिल्कुल उल्टा कर रहे हैं जिन दोनोंने पाकिस्तान से दूरी बनाय रखी है यहां तक की संबंदों को मजबूत बनाने के लिए आज बांगलादेश पाकिस्तान से हतियार खरीद रहा है हाला कि आज भी वो चीन ही है जो इसका सबसे उस रहे चीन के बारे में चिंदा करनी है जो पका किसी ना किसी बड़े प्रोजट के साथ बांगलादेश में अपनी ताकत तो बढ़ाएगा ही पहले से ही चीन मोंगला पोर्ट को बढ़ाने में पैसा लगा रहा है जहां पर और चिट्टा गॉंग पोर्ट पर भी उसका दबदबा है और चीन ने बांगला देश को तीस्ता नदी का संचालन और पुनर स्थापन करने की भी पेशकश की है जो की शुरू तो भारत के उत्तरी सिक्किम से होती है हलाकि भारत को इसका श्रे जाता है कि उसने मालदीव में कुछ इसी तरह के हालात बदलने में कामिय भी हासिल की जब उसके नए राश्ट्रपती महुमत मुईजू ने इंडिया बाहर निकलो के नारे के दम पर चुनाओ जीता और भारत को उसके खोज और बचाओ सेनिकों को अपने इलाके से बाहर निकालने के लिए मजबूर किया जो कि फालतू की बात थी क्योंकि हर एक सौजी के बदले बाद में भारती नागरिक ही उसकी जगह आए बस वो वर्दी में नहीं थे लेकिन मुईजू को जल्द ही एहसास हो गया कि चीन अपने एक दशमलो तीन अरब डॉलर का कर्स जबरन लेकर ही मानेगा और जब भारत ने उसे काफी सारा पैसा देकर मुश्क नेपाल जिसकी वर्तमान सरकार दो वाम बंथी दलों का गटबंदन है ये कम्यूनिस्ट चीन की ओर ज्यादा आकरशित होती है प्रधान मंतरी खड़क प्रसाज शर्मा ओली उर्फ केपी ओली के हिंदू भ्रामन होने के बावजूद भी उनकी सरकार ने एक तरफा फैसला करते हुए 100 रुपे के नोट पे नेपाल का एक नया नक्षा बना दिया इतनी मजाल कि उसमें भारत की उत्राखंड सीमा पर काला पानी लिपुलेक और लिपिया धुरा के विवादे दिलाकों को अपने देश का हिस्सा दिखाया और चीन से इतना पैसा लिया कि चीन धेर स के साथ भारत को पीछे छोड़तो हुए नेपाल में सबसे बड़ा निविशक बन गया सीधी बात लो बखवास तो यह है कि वो चीन और भारत को लड़ा कर खुद मजे लूटना चाहता है श्री लंका से बिलकुल उल्टा जो दोनों को खुश करके जी हुजूरी कर रहा है हाल ही अगस्त में श्री लंका ने एक दिन दोनों भारतिय और चीनी जंगी जहाजों को कुलंबो में डॉक पर लगाने की इजासत दी और यहां तक की श्री लंका के नए राष्टरपती अनुरा कुमार दिसानाय के एक तेस तड़ार वाम पंथी नेता जिनका भारत विरो हातों नुकसान उठाना पड़ा है जिसके दबाव में श्री लंका को हबन टोटा पोर्ट की कुर्बानी देनी पड़ी थी भारत की एक लौती पक की यारी बहुत देश भुटान के साथ है जिसका प्यम मोधी तीन बार दोरा कर चुके हैं और वहां अकसर पैसे देकर दोकलां प्लेटिव नाम के एक बहुती रणनीतिक तिराय पर बसता है जिसके माधियों से चीन ने 2017 में भारती हलाकी में घुसने की कोशिश की थी इसलिए वहां चीन सड़के और बस्तियां बनाये जा रहा है भुटान की नाराजगी के बावजूद भी तो भारत बांगल प्लेटिक रूप से ज्यादा स्थिर देशों में धंदा करने की चेतावनी दी जारी है तो वो समय दूर नहीं कि बांगलादेश को भी वित्य संकट का सामना करना पड़ सकता है तब वे किसकी और जोली फैलाएंगे अत्याचारी चीन या दयालू दोस भारत हलाकि फिलाल इसे उसी तरकीब का इस्तमाल कर रहे हैं जो पाकिस्तान के साथ काम आई थी जब वो शान्ती की बातचीत फिर से शुरू करने के लिए तैयार हैं लेकिन पहले आपको आतंगवात को रोकना होगा विडम बना ये है कि भारत और बांगलादेश के बीच जो प्रत्यपन ट् बहराल क्या लगता दोस्तों क्या हसीना जी रह समय तरीके से दिल का दौरा पढ़ने की वज़े से अल्ला को प्यारी हो सकती है जिससे अपने आप ही भारत के समस्याओं का हल निकल जाए हमारे वीडियो कंटेंट के सोर्सिस आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे